तो दोस्तो आज की वीडियो का टोपिक रहने वाल है telly prime software में sale voucher की प्रिंटिंग की setting को लेकर तो दोस्तो एक अप्रेल 2021 से अगर आपने अपने manual books of accounts को telly prime software में maintain करना शुरू करोगे तो आपको हर customer को आपका जो sell invoice है वो telly prime software से ही आपको print निकाल कर देना पड़ेगा, तो दोस्तों उस कंडिस्टिन में आपको एक ही इन्वोईज की तीन कोपी आपको निकालनी पड़ सकती है, दो भी निकालनी पड़ सकती है एक आपको अपने कस्टमर को देनी पड़ेगी, दूसरा आप अपने ट्रांस्पोर्टर को दोगे और तीसरा आप अपने बिजनस के लिए सेल्फ रखोगे तो दोस्तो इस तरीके की सेटिंग हम टेली प्रैम सौट्वेर में किस तरीके से करेंगे ये आज हम इस वीडियो में प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं तो दोस्तो अगर आप अपने बुक्स अप अकाउंट्स को कम्प्यूट राइड आप कर रहे हो एक अप्रैल से तो आपको इस सेटिंग को समझना बहुत ही कमपल सरी है तो दोस्तो वीडियो बहुत ही नोलेजेबल रहने वाली है इसलिए इस वीडियो को एंड तक कम्प्रेट पूरा देखना दोस्तो वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जुरूर बताना वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करने के साथ साथ दोस्तों में सेर भी कर देना और अगर आपने मारे चैनल पर पहली बार विजिट करिये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ओन कर लेना जोकि हम इस चैनल पर इसी तरीके की इंट्री टेली सॉफ्टवेर में करके रखी विया है सबसे पहले हम उसको देखते है डेबुक पर जाएंगे और ये एक मेंने सेल इन्वोईस बनाया हुए है तो दोस्तों ये सेल वाउचर में ये जो हमारी जो वाउचर नमबर की जो कौनिफिगरेशन सेटिंग है यूनिक नेम के साथ इसकी सेटिंग कम किस तरीके से करते हैं ताकि हमारा जो स्रीज है वो वन टू थरी ऑटोमेटिक चलता रहे तो इसके लिए मैंने हमारी चैनल पर ओलेडी वीडियो अपलोड कर दिया है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज इस वीडियो को आप भी जरूर देख लेना क्योंकि ये वीडियो भी अगर आपने एक अप्रेल से कंप्यूटर एट बुक्स मेंटेन करना शुरू किया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल रहेगा तो दोस्तो हम करते हैं प्रिंटिंग के बात दोस्तो जैसे हम सेल इन्वोइस के इन्वोइस हम मारे टेली प्रिंटिंग के लिए हम जाते हैं एल्ट पी के साथ या हम यहां से इस पर प्रिंट पे क्लिक करके भी हम जा सकते हैं यह पर शोटकट एल्ट पी का भी हम यूज़ करते हैं तो जैसे हम एल्ट पी यूज़ करेंगे तो हम इंटरप्रेस करेंगे और इंटरप्रेस करने के तो इस टाइप का यह invoice जर्नेट होगा तो दोस्तो इस invoice की setting भी हम configuration में जाके कर लेंगे तो दोस्तो आज का में topic वह यह है भी हम जब sale invoice customer को issue करेंगे तो उस invoice के उपर original for recipient का नाम यहाँ पर किस तरीके से print होके आए इसकी setting करना सिखेंगे तो दोस्तो इसके लिए हमें कुछ configuration setting हमें करने पड़ेगी तो सबसे पहले हम gateway टेली पर आएंगे और उसके बाद हम use करेंगे एल्टर option को उसके बाद हम जाएंगे voucher type पे और उसमें से हम select करेंगे sale voucher को तो दोस्तो sale voucher को जैसे हम select करेंगे तो उसके बाद आपको एक option यहाँ पर यह मिलेगा printing एंडर में print voucher after saving तो अगर आपके पास यह option नो आ रहा है तो इस option को आप yes करोगे तो मैं इसको yes करूँगा और control A के साथ इस window को save करूँगा तो दोस्तो उसके बाद में हमें अगर आपको आपकी business के according केवल दो ही आपको print out चीए एक ही invoice के customer के लिए और दूसरा अपने self के लिए या फिर तीन चीए तो उसकी setting हम किस तरीके से करेंगे तो दोस्तो उसकी setting क प्रिंट के लिए हम आपको यहां पर एक option दिखेगा print का हम print पर click करेंगे और उसके बाद में एक option आएगा configuration का हम configuration पर enter press करेंगे और यहां पर हम करेंगे show more पर click और उसके बाद इस option को हम enter press करेंगे we set number of copies for printing vouchers तो हम इस पर enter press करेंगे तो यह printing printer के जो setting सारी open हो जाएगी इसमें आप debit note के है, delivery note के है, purchase invoice के है, receipt note के है, सभी के setting हम यहां से कर सकते हैं तो हम आज जो setting करने वाले हैं वो केवल sell invoice की करेंगे तो यहां पर लिखा हुए number of copies for sales invoice तो आपको तीन invoice चीए तो आप यहां पर तीन type करोगे, only आपको दो ही चीए तो आप यहां पर दो ही type कर करूँगा और interface करते हैं इस window को भी मैं करूँगा यहां से save और इसको भी control A के साथ accept save करूँगा, तो दोस्तों अब हम चलते हैं हमारे उस sales invoice पे एक बर दुबारा, और अब यहां पर इस sales invoice के command यहां पर लगाते है, alt P के साथ print पे जाएंगे, अब यहां पर देख रहे हैं तो अब आपके सामने option आगे, number of copies का 3 का, यानि कि अब इस invoice की जो copy यह वो तीन print out में निकलेगी, हम preview देखेंगे, तो अब यहां पर आपको यह option यहां पर देखेगा, text invoice पे, original for recipient, एक बर point figure पे देखेंगे, alt Z के साथ हम जूम कर लेते हैं उसको, अब यहां पर देख रहे यानि कि अब यह जो invoice है, यह आप अपने customer को दोगे, उसके बाद में इसकी जो second copy जरनेट होएगी, और उस पर जो लिखा होएगा, भी duplicate for transporter, अगर आप transporter use करते हो, अगर आपके, यानि कि आपका जो customer है, आप customer को खुद delivery करवाते हो, transportation के थरू, तो आपको यह invoice है, जो transporter को भी देना होता है, तो इस पर लिखाएगा, duplicate for transporter, तो यह copy आपको transporter को भी देनी पड़ेगी, और उसके बाद में, जो third copy निकड़ेगी, उस पर जो लिखाएगा, with triplicate for suppliers, यानि कि यह अब आपकी business के खुद के पास रहेगा, अपने sell के record को maintain करने के लिए, तो दोस्तो इस तरीके से हम, यहाँ पर इसके setting करेंगे, तो दोस्तो जैसे हम यहाँ पर हमारा जो sell invoice है, हम जैसे इसको accept करेंगे, तो इस window पर हम आजेंगे, और यहाँ से हम इसक print पर क्लिक करके, इसके print की command देंगे, तो आपके पास यह इसी invoice के, यानि की एक number invoice के तीन copy आपके पास से आके print out हो जाएगी, और उसमें सभी के ओपर heading के ओपर यह अलगलग copy पर अलगलग नाम भी लिखा होगा, तो दोस्तो इस तरीके से आप दो copy को भी अकर निकालना च जाओ, तो आप इस configuration setting पर जाके, दो पर क्लिक कर सकते हो, printing पर जाओगे, configuration पर जाओगे, और show more पर हम क्लिक करेंगे, और उसके बाद में, set of copy जो printing voucher है, तो जहां पर अब हमने आपर जो तीन जो दिया है, यहां पर आप देखे हो, हमने जो तीन number जो दिया है, तो यहां प प्रिंट आउट है, वो आप अपने record के लिए maintain कर सकते हो, तो तेन तो उसी condition में हमें रखने होती है, अगर हम transporter का use करते हैं, तो तो दोस्तो इस तरीके से हम टेली software में cell voucher किया, जो setting, easily तरीके से कर सकते हैं, तो दोस्तो वीडियो अगर आपको knowledgeable लगी हो, वीडियो से कु तो दोस्तों मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में के नए टोपी के साथ,